कॉंग्रेस नेतर अंडीब सुर्जेवाला ने जेबीटी अध्यापक भरती के निमन लिखित पहलों पर हमला बोलते हुए कहा है कि सरकार बताएं साल 2012 में कॉंग्रेस सरकार ने 12,731 जेबीटी अध्यापकों की पक्खी नोक्री लगाई 12 साल से साल 2012 और 2024 तक भाषबा सरकार ने एक भी जेबीटी अध्यापक को क्यों नहीं लगाया प्रैमरी टीचर भरती के लिए HTET एक्जाम करवाया साथ लाग पचास हजार युवाओं ने एक हजार जमा करवाया साथ लाग पचास हजार बच्चों से भाषबा सरकार ने 75 करोड रुपए वसूल लिए 12 साल से एक जेबीटी टीचर भी क्यों नहीं लगाया बच्चों से वसूले 75 करोड किसकी जेब में गए 5 सितंबर 2019 को किराना देवी केस में भाषबा सरकार को पंजाब एंड हर्याना हाई कोड ने जेबीटी अध्यापकों की भरती ना करने के लिए फटकार भी लगाई और 25,000 का जुर्माना भी लगाया भाषबा सरकार ने हाई कोड में अफिडेविट दे कर कहा कि सरकार 9670 जेबीटी टीचर जल्द लगाएगी 2019 से 2024 तक तो जेबीटी टीचर की वेकेंसी बढ़ा कर 11,000 से 12,000 से भी अधिक हो गई है फिर 12,000 से अधिक जेबीटी टीचर के पद खाली क्यों है इतनी वेकेंसी होने के बाद भी दिहाडी पर कोशल निगम के माध्यम से केवर अथाई सो जेबीटी टीचर ही क्यों लगाए जा रहे हैं भाषबा सरकार के 2021 के विधानसवा सत्र में ततकालीन मुख्यमंत्री शिरी मनोहरलाल खट्रने विधानसवा के पटल पर बताया कि अब जेबीटी टीचर नहीं लगाए जाएंगे साथ नवंबर 2022 को हर्याना की भाषबा सरकार ने नेशनल काउंसिल फॉर टीचर एजुकेशन यानी अगर भाषबा सरकार और उनके मुख्यमंत्री खुद विधानसवा के पटल पर ये कह रहे हैं कि जेबीटी टीचर नहीं लगाए जाएंगे तथा भाषबा सरकार अगर भाषबा सरकार नेशनल को लिख कर जेबीटी खतम करने की बात कर रही है तो क्या फिर कोशल विकास निगम के माध्यम से 2800 जेबीटी टीचर की दिहाडी पर न्यूकती केवल युवाओं को बरगलाने वह देवकू बनाने का भाषबाई शगूफा है साल 2015 में भी भाषबा सरकार ने तीन से आठ महिने के लिए जेबीटी टीचर दिहाडी पर लगाए गए वह बाद में उन्हें नोक्री से निकाल दिया गया क्या अब फिर से चुनाओ को देखते हुए दिहाडी पर जेबीटी अध्यापक लगाकर चुनाओ के बाद उन्हें बरखास्त करने का शड़यंत्र किया जा रहा है कोशल विकास निगम के माध्यम से दिहाडी पर जेबीटी टीचर लगाने का क्या ओचेत्य है क्या ये सही नहीं है कि कोशल विकास निगम के माध्यम से इन कच्ची नोक्रियों में सो सो किलोमीटर दूर पोस्टिंग की जाती है ना समय पर तनख्वा मिलती है और ना ही पूरी तनख्वा मिलती है और एक साल की कच्ची नोक्री के बाद फिर बच्चो को फिर रोजगार के लिए दरदर की छोकरे खानी पड़ती है तो फिर युवाओं का ये शोशन क्यों? भाजपा सरकार जवाब दे नमश्कार साथियो एक बार फिर हर्याना की भाजपा सरकार दिहाडी पर अध्यापक लगा कर जेबीटी अध्यापकों को जिनोंने बीएड और डीएड पास किया है उन्हें गुमरहा करने का एक नया शडियंतर कर रही है हर्याना कौशल निगम से अब 2800 जेबीटी अध्यापकों की दिहाडी पर नियुकती होगी क्या होगा उन बच्चों की जिन्दगी का और क्या होगा उन बच्चों को जिनको वो पढ़ाएंगे? सवाल सीधा है इसके चार या पांच महतपूर्ण पहलू हैं जिसका जबाब भाजप्पा की सरकार नहीं देगी पर सवाल पूछना जरूरी है क्योंकि शरियंतर का परदाफाश करना जरूरी है नमबर एक आखरी बार हर्याना में जेबीटी अध्यापकों की नियुकती हुई थी साल 2012 में कॉंगरेस सरकार में हमने 12,731 जेबीटी अध्यापक लगाए 2012 के बाद 2024 आ गया जब चुनाव में दो महीने बचे हैं तो 12 साल बाद अब भारती जन्ता पार्टी की सरकार दियाडी पर गौशल विकास निगम के माध्यम से अठाइसो अध्यापक लगा रही है ऐसा क्यों क्या इसका जबाब वो देंगे दूसरी बात साथ लाख पचास हजार बियेड और डियेड के बच्चों से पी आर टी का एच्टेट एक्जाम लिया हम चार सो रुपिया फीस लेते थे पर एच्टेट की फीस ली एक हजार रुपिया यानि साथ लाख पचास हजार बच्चों से इन्होंने एच्टेट एक्जाम के माध्यम से प्राइमरी टीचर के लिए पचेतर करोड इकठा किया पर दशक बीट गया आज तक भी एक भी टीचर की पर्मानेंट जेबीटी टीचर की नियुकति क्यों नहीं हुई बारा साल से जेबीटी टीचर क्यों नहीं लगाए गए उन पचेतर करोड रुपियों का जो बच्चों ने दिये वो कहां गए क्या इसका कोई जवाब बीजेपी के पास है तीसरा पहलू 5 सितंबर 2019 को किराना देवी के केस में पंजाब हरियाना हाई कोट ने भाजबपा सरकार को फटकार लगाई के जेबीटी टीचर क्यों नहीं लगा रहे दस हजार पच्चिस हजार रुपिया जुर्माना भी लगाया तो भाजबपा सरकार ने शपत पत्तर दिया और कहा के वो बहुत जल्द 9,670 जेबीटी टीचर लगाएंगे पर 2019 से 2024 आ गया अब तो इन खाली पदों की जेबीटी की संख्या भी 11,000 से अधिक हो गई तो 12 साल से और 2019 से 2024 छे साल के बीच में एक भी जेबीटी टीचर क्यों नहीं लगाया क्या इसका कोई जवाब बीजेपी के पास है चौथा पहलू 2021 के विधान सभा सत्र में कटर सहब ने बाकाइदा विधान सभा में एक सवाल के जवाब में कहा कि अब हम जेबीटी टीचर लगाएंगे ही नहीं क्योंकि बी एड और डी एड की जरूरत ही नहीं उसके बाद साथ नवंबर 2022 को ये तारीख याद रखिए भाजप्पा सरकार ने हरियाना की नैशनल काउंसल फोर टीचर एजुकेशन एंसी टीई को लिख कर कहा के उन्होंने हरियाना में बी एड और डी एड दोनों खतम कर दिये हैं अब सवाल ये है कि एक तरफ तो विधान सभा के पटल पर उस समय के मुख्यमंत्री श्रीमान मनोरलाल खटर ने कहा बी एड डी एड खतम जेबी टी टीचर की जरूरत नहीं साथ नौंबर 2022 को आपने NCTE National Council for Teacher Education को का जेबी टीचर की जरूरत नहीं तो अब क्या बच्चों का बेवकूफ बनाने के लिए 2800 जेबी टीचर की पोस्ट कौशल विकास निगम के माध्यम से निकाली है क्या इसका कोई जवाब मुख्यमंत्री और भाजबपा सरकार देगी क्या सच है और क्या जूट है और आखरी बात जेबी टी जब हर्याना कौशल निगम से निकालेंगे तो 100-100 किलोमेटर से ज़्यादा दूर नौकरियां लगेंगी टाइम पर सैलरी नहीं मिलेगी एक साल के बाद फिर नौकरी ढूननी है तो बच्चों का बेवकूफ क्यों बना रही है इसलिए केवल के साथ दिन बाद चुनाव है तो बेवकूफ बनाकर वोट बटो रो और उसके बाद मौकरियां खतम कर दो एक तरफ बोलते हैं जेबीटी की जरूरत नहीं बीएड डीएड की जरूरत नहीं दूसरी तरफ आप अठाईसो पद निकालते हैं वो भी बारा साल के बाद जब कुल पद 11,000 से अधिक खाली हैं क्या शिरीमान नायब सैनी इन बातों का जवाब देंगे क्या बीजेपी क सरकार इन बातों का जवाब देगी जेबीटी बच्चों का बीएड और डीएड पास बच्चों का आप बेफूब बनाने का शडियंतर क्यों कर रहे हैं और दिहाडी के अध्यापक किस परकार से अपनी जिन्दगी जी पाएंगे और कैसे बच्चों को पढ़ा पाएंगे बढ़ा पाएंगे इन सब बातों का जवाब हर्याना की बीजेपी सरकार को देना होगा जैहिन भन्यवाद